जैसा कि अपन सबको पता है कि रमजान कल से शुरू हो रहे हैं, तो एक कॉमन सा क्वेश्चन मेरी ओपीडी में आ गया है, जो भी प्रेग्नेंट पेशेंट्स है सबका यही सवाल है कि मैडम रोज़े रख सकते हैं या नहीं। तो मैं Dr. Priya Meel Shivalik Hospital से आपको बताऊंगी कि आपको रोज़े रखने हैं, किनको रखने हैं, किनको नहीं रखने हैं, रखते हैं तो आपको किस टाइप का खाना खाना है और क्या करना है और किस कंडीशन में आपको अपने डॉक्टर को जल्द से जल्द दिखाना है। पहली बात तो ये कि इस्लाम ने भी इजाज़त दे रखी है कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं या आप बच्चे को दूध पिला रही हैं तो अगर आप रोज़े को स्किप करना चाहें तो आप स्किप कर सकती हैं और नेक्स्ट टाइम जब आप रोज़ा रखें तो उसमें ये काउंट पूरा कंप्लीट कर सकती हैं। लेकिन कुछ ज़्यादा ही जो स्पिरिचुअली कनेक्टेड पेशेंट्स हैं उनके लिए ये Tips मैं बताना चाहूँगी। सबसे पहला तो रोज़ा रखना डिपेंड करता है कि मदर का वेट क्या है, दूसरा आपकी प्रेगनेंसी की स्टेज कौन सी है, मतलब पहले तीन महीने, दूसरे तीन महीने या लास्ट के तीन महीने हैं, तीसरा आपका न्यूट्रिशनल स्टेटस क्या है, नेक्स्ट आप इमोशनली और मेंटली आप कितने स्टेबल हैं और लास्ट की आपको कोई मेडिकल कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है। तो सबसे पहले वो लोग जिनको रोज़े नहीं रखने चाहिए कि आपके पहले तीन महीने चल रहे हैं और आपको उल्टी होना, बहुत ज़्यादा उल्टी होती है, जी घबराता है, आप खाना नहीं खा पाती हैं, आप डिहाइड्रेटेड रहती हैं, तो आपको रोज़ा नहीं रखना है। नेक्स्ट, अगर आपको कोई मेडिकली रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन है प्रेगनेंसी में, जैसे कि आपको डॉक्टर ने बताया कि आपको बीपी की प्रॉब्लम रहती है या आपको डायबिटीज़ है या आपको एनीमिया की प्रॉब्लम है, मतलब आपके अंदर खून की कमी है। नेक्स्ट, अगर आपको अस्थमा है यानी दमा है या आपको हार्ट की कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको रोज़ा नहीं रखना है। और अगर आपको नॉर्मली रिकरेंट यूटीआई होता है, मतलब बार बार आपको पेशाब का इन्फेक्शन होता रहता है, तो भी आपको रोज़ा नहीं रखना है। अगर आप रोज़ा रखते हैं तो आपको डाइट क्या लेनी है। जब भी रोज़ा खोला जाए तो खजूर से शुरुआत की जाती है, जो कि एक नॉर्मल ट्रेडिशन है। वो लेने के बाद में आपको बहुत सारे लिक्विड लेना है, यानी आप जूस ले सकते हैं, शेक ले सकते हैं, मिल्क शेक ले सकते हैं, आप सूप पी सकते हैं। फिर जो फूड आपको खाना है उसमें स्लो एनर्जी रिलीजिंग फूड, मतलब जो धीरे धीरे एनर्जी रिलीज करने वाले फूड होते हैं वो आपको लेने हैं, जो कि प्रोटीन्स होते हैं, और उसके साथ ही आपको फाइबर भी लेना है, यानी खीरा टमाटर आप ले सकते हैं। नेक्स्ट, आपको डीप फ्राइड फूड्स नहीं खाने हैं, मतलब ज़्यादा तली हुई चीज़ें नहीं खानी है, क्योंकि ऑलरेडी प्रेगनेंसी में एक एसिडिटी वाली प्रॉब्लम रहती है, वो प्रॉब्लम आपको बढ़ सकती है। आपको इस फास्टिंग को रोकना कब है, आपको कब पता चल जाना चाहिए कि अब हम रोज़े नहीं कर सकते, अब हमें रोक देना चाहिए। सबसे पहला कि आप वेट गेन नहीं कर रहे हैं, उल्टा आपका वेट कम होता जा रहा है। दूसरा, आपको पेट में कभी-कभार दर्द महसूस होता है, क्रैम्प्स आने लग जाते हैं। तीसरा, आपको कमज़ोरी महसूस हो रही है, आप लेथार्जिक रहते हैं, एनर्जी बिल्कुल नहीं है आपके अंदर, आपका सिर दर्द रहता है। तो ये जो साइंस है, ये साइंस है कि आपके अंदर डिहाइड्रेशन हो रहा है और डिहाइड्रेशन प्रेगनेंसी में होना बिल्कुल ठीक नहीं है।
तो इस टाइम आपको अपना रोज़ा रोक देना चाहिए। और अगर आपको यूटीआई रिलेटेड सिम्टम्स हो रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आपको पेशाब करते वक्त दर्द हो रहा है, गाढ़ा पीला पेशाब आ रहा है, पेशाब करने में जलन होती है, बार बार पेशाब लग रहा है, तो ये आपके यूटीआई के सिम्टम्स हैं, तब भी आपको रोज़ा रोक देना है। आपके डेंजर साइंस क्या हैं कि अगर आप रमज़ान में रोज़ा रखते हैं तो अगर पहले तीन महीने में आप रखते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि कहीं कोई मिसकैरेज तो ना हो जाए, क्योंकि डिहाइड्रेशन की वजह से ये हो सकता है। और अगर लास्ट के तीन महीने हैं, सातवां, आठवां, नौवां महीना है, तो उस टाइम खतरा रहता है प्री टर्म लेबर का। तो जो भी रोज़ा करना चाहते हैं प्लीज़ इन बातों का ध्यान रखें। फिर भी मैं एडवाइस करूँगी कि आप कंटिन्यूस रोज़ा रखने की जगह आप बीच में ब्रेक ले लेके रोज़े रखें, जिससे कि आप अपनी स्पिरिचुअल इच्छा जो है उसको भी कंप्लीट कर सकें और आप अपने अंदर ग्रो करते हुए बेबी का भी अच्छे से ध्यान रख सकें। Thank you.